हेलो बच्चों, आज हम देखेंगे अम्ल। अम्ल क्या होता है? अम्ल ये एक ऐसा पदार्थ होता है जिसका जलीय द्रव्य हाइड्रोजन आयन अर्थात H प्लस उपलब्ध कर देता है या निर्माण करता है। उदाहरण, जलीय द्रव्य में हाइड्रोक्सिल अम्ल HCl का विघटन होता है। समीकरण देखिए, HCl, HCl से हमें मिलता है H plus plus Cl minus. अब हम देखेंगे अम्लों के कुछ उदाहरण। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल अर्थात HCl, नाइट्रिक अम्ल अर्थात HNO3, सल्फ्यूरिक अम्ल अर्थात H2SO4, कार्बोनिक अम्ल अर्थात H2CO3। शीत पेयों में नींबू और अन्य अनेक फलों में एस्कॉर्बिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, सिरका में एसिटिक अम्ल इत्यादि। ये कुछ अम्लों के उदाहरण हैं। हमारे उपयोग में आने वाले कुछ खाद्य पदार्थों में कुछ प्राकृतिक अम्ल होते हैं। ये अम्ल सौम्य प्रकृति के होने के कारण खनिज अम्ल की तरह हानिकारक या अपायकारक नहीं होते। कुछ प्राकृतिक अम्ल वाले खाद्य पदार्थ आपको इस तालिका में दिखाई दे रहे हैं, जैसे सिरका, उसमें एसिटिक अम्ल पाया जाता है, संतरा, उसमें साइट्रिक अम्ल होता है, इमली, इमली में टार्टरिक अम्ल, टमाटर, उसमें ऑक्सैलिक अम्ल, दही लैक्टिक अम्ल और नींबू, इसमें साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। अब हम देखेंगे अम्ल के कुछ गुणधर्म। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं। अम्ल के अणु में हाइड्रोजन अर्थात H प्लस आयन मुख्य घटक होता है। अम्ल के साथ धातु अभिक्रिया करके हाइड्रोजन का निर्माण करते हैं। अम्ल की कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया होने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होती है। अम्ल के कारण नीला लिटमस कागज लाल होता है। ये अम्ल के कुछ गुणधर्म थे। अब हम देखेंगे अम्लों के उपयोग। रासायनिक खाद के उत्पादन में अम्लों का उपयोग किया जाता है। तेल के शुद्धिकरण की प्रक्रिया में, औषधियों में, रंग में, विस्फोटक द्रव्यों के निर्माण प्रक्रिया में अम्लों का उपयोग किया जाता है। भिन्न भिन्न क्लोराइड लवण बनाने के लिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का उपयोग करते हैं। तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग बैटरी अर्थात विद्युत सेल में करते हैं। पानी को जंतु विरहित करने के लिए तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का उपयोग किया जाता है। लकड़ी की लुगदी से सफ़ेद कागज़ बनाने के लिए अम्ल का उपयोग किया जाता है।
अब हम देखेंगे सांद्र अम्ल तथा क्षारक की दाहकता। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल जब पानी में घुलता है तो बहुत ऊष्मा का निर्माण होता है, इसलिए उसका विरलीकरण करने के लिए अम्ल को बहुत ही धीरे धीरे पानी में डालते हैं और कांच की छड़ से धीरे धीरे हिलाते रहते हैं, जिससे निर्माण होने वाली ऊष्मा एक ही जगह पर न रहकर संपूर्ण विलयन में एक समान फैल जाए। ऐसा इसलिए करते हैं जिससे अम्लयुक्त द्रव्य छलक कर बाहर ना आ जाए। कभी भी सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में पानी नहीं डालना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से प्रचंड ऊष्मा का निर्माण होकर स्फोट होने की संभावना हो सकती है। सोडियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जैसे क्षारक भी तीव्र और दाहक होते हैं। उनका सांद्र द्रव्य त्वचा पर गिरने से त्वचा झुलस जाती है, क्योंकि वे त्वचा में स्थित प्रथिन का विघटन करते हैं।